नमस्ते दोस्तों, मैं हूं सतीश कुमार। दोस्तों, पैसा अच्छा नहीं है, पैसे से अमीरों की बीमारियां आती है, पैसा सब बुराई का मूल कारण है, इसलिए लाइफ में कभी भी पैसे की आशा नहीं करनी चाहिए, एक्सेट्रा एक्सेट्रा एक्सेट्रा। दोस्तों, यदि आपके दिमाग में भी ऐसे मूर्ख विचार है तो पहले उन्हें अपने माइंड से डिलीट कीजिए। दोस्तों, लाइफ में पैसा बहुत जरूरी चीज है। बिना पैसे से हम जैसे चाहते हैं ना वैसे जी नहीं सकते। हम जैसे चाहते हैं वैसे हम जी नहीं सकते हैं तो हम कुछ भी नहीं रह सकते। इसलिए दोस्तों, पैसा बहुत जरूरी चीज है, पैसा चाहिए ही चाहिए। यदि आपको अभी भी पैसे की महत्व समझ में नहीं आया है तो एक बार इसका मंथन कीजिए कि पैसे की कमी के कारण आपके कितने सपने अधूरे रह चुके हैं। यदि आप भी अपने लाइफ में financial freedom को अचीव करना चाहते हैं तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिए, roaring business school YouTube channel को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अंत तक देखिए। Let's begin. दोस्तों, यदि आप सिर्फ पैसे के लिए काम नहीं कर रहे हैं तो समझ लीजिए कि आप फाइनेंशियली फ्री हो चुके हो। यदि आप प्राइस टैग देखे बिना, ज़्यादा बार्गेन किए बिना आपको जो पसंद है उसे आसानी से खरीद सकते हैं तो आप समझ लीजिए कि आप फाइनेंशियली फ्री हो चुके हो। जिस दिन आप कर्ज लिए बिना अपने सपने में आने वाले चीज़ों को यानी कार और बाइक को या घर को खरीदते हैं तो उस दिन आप समझ लीजिए कि आप फाइनेंशियली फ्री हो चुके हो। जिस दिन आप कल की खर्चों के लिए पैसा कमाना चाहिए, बुढ़ापे में जीने के लिए पैसा बचा के रखना चाहिए, बच्चों के लिए और अधिक संपत्ति करना चाहिए, और भी पैसा कमाना चाहिए, ऐसी तमाम चिंताओं से मुक्त हो जाते हो ना, तब आप समझ लीजिए कि आप फाइनेंशियली फ्री हो चुके हो। दोस्तों, यदि आप फाइनेंशियली फ्री हो चुके हैं तो बहुत अच्छी बात है। यदि आप फाइनेंशियली फ्री नहीं हुए हैं तो इन टिप्स को फॉलो कीजिए। Tip number one, don't get married very early. आर्थिक रूप से मजबूत और स्थिर हुए बिना घर, शादी, बच्चे जैसे लायबिलिटीज को मत कीजिए। भारत में बहुत से लोग आर्थिक रूप से मजबूत और स्थिर हुए बिना जल्दबाजी में शादी कर लेते हैं, फिर वे बच्चे करने के टाइम में या दो तीन बच्चे करके जिंदगी भर पैसे के लिए दिन रात गधे की तरह काम करते हैं। इसलिए दोस्तों, अगर आप फाइनेंशियली फ्री होना चाहते हैं तो इस गलती को मत कीजिए। फाइनेंशियली स्ट्रांग होने से पहले किसी भी तरह के लायबिलिटीज को मत कीजिए। कमाने के टाइम में घर, शादी, बच्चे आदियों के झंझट में ना पड़े। पहले अपने प्रोफेशनल लाइफ में ग्रो करें, पहले अपने बिजनेस को पूरी तरह से स्टेबल करें, पहले फाइनेंशियल प्लानिंग कीजिए, फिर आराम से फैमिली प्लानिंग करें। मेरा कहना सिर्फ इतना है कि फाइनेंशियल प्लानिंग करने के टाइम में सिर्फ फाइनेंशियल प्लानिंग को ही कीजिए और बाद में फैमिली प्लानिंग करने के टाइम में फैमिली प्लानिंग को कीजिए। इन दोनों को अदल बदल मत कीजिए। Tip number two, do more and more assets. ज्यादा से ज्यादा असेट्स बनाने की कोशिश करें, जितना हो सके उतना लायबिलिटीज को कम करें। जैसा कि मैंने देखा है, बहुत से लोगों को फाइनेंशियल नॉलेज बिल्कुल भी नहीं होता है। उनको अच्छे से अर्न करने की और वेल सेटल होने की कोई गोल्स नहीं रहते हैं। पहले तो वो कमाते नहीं हैं, यदि गलती से कमाते हैं तो उसे पार्टी में, बैड एडिक्शंस में या शो अप्स में उड़ा देते हैं। लड़कियों को इम्प्रेस करने के लिए लोन पर बाइक, कार और आईफोन को खरीदते हैं और पैसे को जलाते हैं। आप ऐसी गलतियों को न करें दोस्तों। आप सबसे पहले अपनी नीड्स और वांट्स को समझिए और जो जरूरी है सिर्फ उसे खरीदिए, अनावश्यक खर्चे मत कीजिए। पैसे को अच्छे से मैनेज कीजिए। पैसे को पार्टी में बर्बाद करने के बदले में सेविंग करें, स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट करें या अपनी फैमिली के लिए हेल्थ इंश्योरेंस खरीदिए। फ्यूचर और इमरजेंसी के लिए हमेशा पैसा बचा के रखिए, क्योंकि एक्सीडेंट और हॉस्पिटल बिल से सड़क पर आए हुए बहुत सारे लोगों को मैं खुद देखा हूं। इसलिए खर्च करने से पहले असेट्स बनाइए। Tip number three, grow your money. दोस्तों, आप सिर्फ ज्यादा पैसे बचाकर फाइनेंशियली फ्री नहीं हो सकते हैं। पैसा सेविंग करना जितना इंपॉर्टेंट है ना, उसे ग्रो करना भी उतना ही इंपॉर्टेंट है। इसलिए अपने पैसे को ग्रो करने की कोशिश कीजिए। अपने पैसे को बैंक में रख के उसे सड़ाने से ये अच्छा है कि उसे किधर तो इन्वेस्ट करे। एटलीस्ट दोस्तों एफडी तो करे या म्यूचुअल फंड्स में, स्टॉक्स में, रियल एस्टेट्स में, बिजनेस में, गोल्ड में या इंश्योरेंस में किधर तो अपने पैसे को इन्वेस्ट करे। अपने पैसे को वेस्ट करने के बजाय उसे इन्वेस्ट करके ग्रो करे। अपने पैसे को डबल या ट्रिपल करे। इन्वेस्टर मेंटालिटी को विकसित करे। पैसे के लिए सिंगल सोर्स पर डिपेंड ना रहे, मल्टीपल सोर्सेस से इनकम जनरेट करे, पैसिव इनकम सोर्सेस को क्रिएट करे। Tip number four, do one business. दोस्तों, आप सिर्फ जॉब करके अपने लाइफ में वेल सेटल हो सकते हैं। यदि आपको परमानेंट financial freedom चाहिए तो आपको अच्छा बिजनेस करना होगा। एक जबरदस्त बिजनेस आइडिया को ढूंढिए और उसके ऊपर काम कीजिए। चार पांच साल राक्षस की तरह हार्ड वर्क करें और रॉयल लाइफ को हासिल करें। दोस्तों, आपको परमानेंट financial freedom चाहिए तो आपको बिजनेस एक ही रास्ता है, बिजनेस करें और बादशाह बने। ओके दोस्तों, फाइन, इन चार टिप्स को फॉलो करके आप financial freedom को हासिल कर सकते हैं। दोस्तों, यदि आपको मुझसे किसी भी तरह का गाइडेंस चाहिए तो आप मेरे साथ डायरेक्टली बात कर सकते हैं, वन टू वन बात कर सकते हैं। अपॉइंटमेंट लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, चेक कीजिए और बुक कीजिए। इस वीडियो को लाइक कीजिए और roaring business school YouTube channel को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अपने सारे दोस्तों के साथ प्राउडली शेयर कीजिए। Thank you so much, फिर मिलेंगे।